करगिल के पास एक गांव है और इस गांव का नाम हुंदरमू है। जी हाँ, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। एक छोटा सा गांव है, लेकिन ठीक सामने जो आप देख रहे हैं एक सड़क दिखाई दे रही होगी, वो pakistan का इलाका है। यानी pakistan के बॉर्डर से ठीक सटा हुआ ये जो है गांव है और इस गांव का भी अपना एक अलग इतिहास है। यानी इस गांव का आधा परिवार pakistan में है तो आधा परिवार india में है। हमारे साथ इसी गांव के एक व्यक्ति मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे जो कि कई लड़ाइयों को अपनी आंखों से इन्होंने देखा है और इस गांव में कब से हैं ये भी हम आपको जानकारी देंगे। सर, आपका नाम क्या है?
मैं हाजी हुसैन है, मोहम्मद हाजी हुसैन।
हाँ।
और
अच्छा, मैं देख रहा हूँ इस गांव को, बिल्कुल इस सुविधाएं कुछ भी नहीं है इस गांव में, एकदम बिल्कुल शहर से कट कर ये गांव है।
हाँ,
कब से आप इस गांव में रह रहे हैं?
मैं सन सैंतालीस से यहाँ पैदाइश ही है हमारे सन सैंतालीस से अभी तक। तो हमारे सत्तर पचहत्तर साल अभी छिहत्तर में हम चल रहा है। और हम लोग पहले से भी ही यहाँ कार्ड करना करगिल की तरफ ना उस तरफ जाने के कोई रास्ता शास्ता नहीं था। उसके बाद हम लोगों को इकहत्तर में आ गया, करगिल के साथ मिल गया। तो यहाँ पर सड़क और हमारे हिंदुस्तान के मेहरबानी से यहाँ सड़क और हमारे फैसिलिटी बिजली ये सारे हमें फैसिलिटी अभी बहुत अच्छा है। और उसके बाद हम लोग यही सन सैंतालीस से अभी तक हम लोग इस गाँव में ही है। और हम लोगों को कोई दिक्कत इतना नहीं है क्योंकि हमारे गाँव फल फ्रूट के जगह है, इसलिए ये फल फ्रूट बेच कर हम लोग बाल बच्चों की खाना शाने के लिए बंदोबस्त करते हैं। और हम लोग खुद लोग भी मजदूर शजूर किसी को नौकरी से भी लग गया है। बस इतना हमारे ज़िंदगी अच्छे से अभी चल रहा है। तो हम लोगों ने सन सैंतालीस से अभी तक कोई तीन लड़ाई देखा, एक तो पैंसठ के लड़ाई देखा, एक तो इकहत्तर के लड़ाई देखा, एक तो निन्यानवे, और निन्यानवे में बहुत से यहाँ से उधर शिलिंग हो गया, उधर से यहाँ शिलिंग हो गया, करगिल के ही करगिल के ही शिलिंग देखा।
निन्यानवे यानी करगिल का युद्ध देखा। हाँ।
और हम लोगों ने बाल बच्चे को लेकर करगिल की तरफ भाग गया। कोई दो साल तक हम लोग यहाँ शिलिंग से गाँव में बैठा। उसके बाद फिर आकर अपने बस्ती पर बस्ती पानी शानी डालते हुए ज़िंदगी बसर करता है।
अच्छा, करगिल का युद्ध जब हुआ, शुरू हुई, तो अचानक से फायरिंग हुई होगी, तो उस वक्त क्या आप लोग इस गांव में मौजूद थे?
हाँ,
जब मौजूद थे
मौजूद है, हम उसी वक्त ही मौजूद था क्योंकि फिर अचानक हो गया रात को। तो हम लोग अपने गाँव के घर के नीचे यही गाँव घर को देखते इसी घर के नीचे छुप कर बैठा।
तो क्या ये उसी पहाड़ी से फायरिंग हो रही थी जो पहाड़ी मैं देख रहा हूँ?
हाँ हाँ, उधर उधर से उधर फायरिंग होते था, उधर से इधर फायरिंग आते था।
हम्म।
और फायरिंग के तबाला जो था हम लोगों को बिल्कुल उसी में छुप कर सात दिन हम लोग घर के नीचे छुप कर बैठा। उसके बाद हम आने से मेजरमन ने हम लोगों को कब्ज़ा किया। तो मेजरमन ने हमें तसल्ली दिया, आप लोग बहुत हम लोगों ने शांति से दिखाने है, वो ये करना है, आप लोगों को कोई डरने के बाद नहीं है, हम लोग हिंदुस्तान आ गया, pakistan भाग गया, ऐसे हमें तसल्ली हो गया। तो हम लोग इसी में ही बैठ कर, यही घर के नीचे बैठ कर हमारे बाल बच्चे।
तो क्या उस वक्त का हाजी भाई, उस वक्त का माहौल क्या था? जैसे पूरे पहाड़ी पर पाकिस्तानी सैनिक थे, फायरिंग हो रही थी, क्या हमारे सैनिक को क्या कुछ पता भी नहीं चल पा रहा था कि फायरिंग कहाँ से हो रही थी? तो माहौल क्या था पूरे गांव का और गांव में कितने लोग उस वक्त मौजूद थे? खाने पीने का क्या कोई इंतजाम आपको मिला? कैसे आप लोग वो दिन कैसे गुजारा आप लोगों ने?
उस दिन हम लोग सात दिन तक कुछ खाने शाने के कोई बंदोबस्त नहीं हो गया।
जानवर भी होंगे आपके साथ?
और हमारे पास जानवर भी था, जानवर के लिए तो हम लोगों ने घास वंटेड में रखते था, उस वहीं छुप छुप कर हम लोग ने घास देते था, पानी डालते था।
हम्म,
खुद ने भी पानी लाकर अपने घर के सातू शातू थोड़ा बंदोबस्त करते था।
हम्म,
और उस वक्त तो गवर्नमेंट ने तो इतना गवर्नमेंट के कोई फैसिलिटी नहीं था।
हम्म।
और हिंदुस्तान आकर हमें फिर उसके बाद हमें राशन दिया और उसके बाद और हमारे इंतज़ाम किया।
अच्छा, युद्ध के समय आप लोग pakistan के इलाका में थे, लेकिन करगिल युद्ध के बाद आप लोग हिंदुस्तान के इलाके में आ गए, तो बाकी परिवार तो उस तरफ चले गए होंगे आपके?
हाँ, इस pakistan के हिंदुस्तान आ गया। हाँ, हमारे कुछ रिश्तेदार उधर रहा, वहाँ बरोल में इधर देखते हैं, उधर आपको पार उसमें कोई हमारे रिश्तेदार हमारे बहन शहन उधर रहा, कोई शादी करके उधर ले जाकर था।
हम्म।
किसी किसी के तो भाई भी उस तरफ गया, तो हम लोग इस तरफ रहा।
तो परिवार से मिलने का मन नहीं करता है?
मैं <laughs> मिलने के मन तो करते हैं, कहाँ से जाऊँ, सिर्फ यहाँ से जाना पड़ता है दिल्ली, दिल्ली से फिर अटरी से जाना पड़ता है पासपोर्ट पर।
हम्म। हम्म।
यहाँ से तो बॉर्डर हो गया, pakistan और हिंदुस्तान के फौज छोड़ता नहीं है।
हम्म। हम्म।
यहाँ से जाने के कोई रास्ता नहीं है।
यानी परिवार से भी आप मिल नहीं पाते अगर मिलने, बहन से भी नहीं मिल पाते हैं।
नहीं मिलते बिल्कुल नहीं मिलते। हाँ,
अच्छा, उस वक्त जो है मौसम कैसा रहा था? क्या सब तरफ ब- बर्फ की चादरें थी, कैसा था, क्या हुआ था?
उस वक्त तो बर्फ़ तो बहुत आते था कि तीन तीन चार चार हाथ या पहाड़ों में बर्फ़ आते था।
हम्म। हम्म।
अभी तो बारह तेरह साल हो गया कि बर्फ़ नहीं गिर कर, इसलिए सूखा जैसा नज़र आते हैं। यहाँ पर बहुत से बर्फ़ पड़ते हैं और बाहर के टाइम में, बारिश के टाइम में वो निकलते निकलते हम लोग खेती बाड़ी करते हैं।
हम्म।
वही माहौल तो बहुत अच्छे थे और खाना पीने के थोड़ा ये दिक्कत था क्योंकि रास्ता तंग था, रास्ता नहीं था, चलने के रास्ता नहीं था। और अभी तो रोड पहुंच गया, गाड़ी आ गया, तो फैसिलिटी आज अभी अच्छा है।
तो उस वक्त भी क्या फल फल वगैरह उस जमाने में भी आप बेचा करते थे?
उस वक्त ये फल को इतना कीमत नहीं था कि केलू को दो रुपया तीन रुपये को बेचते थे।
हम्म।
अब तो इसके रेट भी बढ़ गया है और अभी तो अच्छे रेट भी मिल रहा है। उस समय तो यहाँ पर कोई लेने वाला, कोई ऐसे वाला बिजनेस के कोई ऐसा कुछ काम नहीं था।
अच्छा, अब कैसा लग रहा है? पहले आप pakistan सरकार के अंडर में थे, अब भारत सरकार के आप अंडर में हैं, तो दोनों सरकार में क्या अच्छा लग रहा है आपको? जब आप पाकिस्तानी हुक्मरान जब आप प्रशासन करता था, अब आप लोकतंत्र में हैं, कैसा लग रहा है? खुले में जी रहे हैं।
हमें तो पहले तो हम उस वक्त छोटे था, हमारे बाप दादा था, उन पर कोई बोझ चढ़ा कर ले जाते था pakistan वाला। और हम उस वक्त शायद 25 या 24 साल के उम्र में था। उस वक्त pakistan का ख़ास इतना हमें सिर्फ फौजी आते था जाते था, ये फौजी है, ये ज़मींदार है, बस इतना पता था। और उसके बाद हम यहाँ पहुँच गया 25-26 साल में हिंदुस्तान के फ़ौज के साथ मिल गया। हमने भाई हिंदुस्तान के फ़ौज को बहुत से काम ये जी जो पिकेट बनाया और ऐसा किया। 3 साल हम लोग pakistan हिंदुस्तान को फ़ी काम किया। उसके बाद हमने पा-, हिंदुस्तान के साथ मिलकर हम लोगों ने बहुत से काम किया और उसके बाद पा-, हिंदुस्तान ने हमें पैसा भी दिया और मजदूर भी मिल गया। उसके बाद राशन भी आ गया। हम यहाँ आकर बहुत हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छा हो गया। और अभी हमें हिंदुस्तान के साथ मिलकर बहुत से खुशी भी है, क्योंकि यहाँ पर आज़ादी है और इस पर आइन भी है। वहाँ तो उस वक़्त पता नहीं हम लोग फौजी के पास बलबूते पे था और अभी भी हम लोग ब-, फौजी के बलबूते पे है। और, अ, ये सियासत वाला ने भी थोड़ा देखभाल करते हैं, वरना तो फौजी के पास फौजी अभी फौजी है हमारे फौजी भाई उन्होंने।
अच्छा, अभी इस गांव की आबादी कितनी है? क्या सबके पास पहचान पत्र है?
हमारे किसी के पास, अ, होगा 2-4 कनाल, किसी के पास 5 कनाल, किसी के पास 10 कनाल भी हो सकते हैं। ऐसे ऐसे हमारे गाँव में आबादी है, तो इतना तो अंदाज़ा नहीं लग सकते।
हम्म। पहचान पत्र सरकार ने बनाया है? आधार कार्ड वगैरह है, बनाया है?
हाँ, वो वो तो हमारे पहले से ही रिकॉर्ड जो है बरू में थे और तहसील में।
हाँ।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24।